कपड़े का एक टुकड़ा 600 में खरीदा गया, सिलाई शुल्क के रूप में चालीस रुपये देने के बाद इतना का लाभ हुआ, तो इसे किस कीमत पर बेचना चाहिए? देखो टोटल सीपी कितना हो जाएगा, अगर मैं टोटल सीपी की बात करूँ तो छः सौ चालीस रुपये उसने सिलाई दिया तो कितना हो गया छः सौ चालीस रुपये। और एक सौ, देखो ये बारह पॉइंट पाँच है ना, अगर मैं बारह पॉइंट पाँच परसेंट को फ्रैक्शन में चेंज करूँ तो ये कितना हो जाएगा भाई आपका, ये हो जाएगा कितना आपका पाँच बटे में आठ हो जाएगा। कैसे देखो, अगर मैं इसको चेंज करूँगा तो ये हो जाएगा कितना आपका एक सौ पच्चीस और बटे में सौ है और पॉइंट हटाएंगे तो कितना हो जाएगा हज़ार। अब इसको काटोगे तो भाई कितने बार में जाएगा, पच्चीस या पाँच बार में जाएगा, मैं भी वहाँ से गलत हो गया था, एक बटे में आठ आना चाहिए। इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना आएगा आपका एक बटे आठ आएगा, ठीक है भाई, एक बटे आठ आएगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि आठ के सामान को एक प्रॉफिट में यानी कि नौ में बेच रहा होगा, और आठ की वैल्यू कितनी है छः सौ चालीस है, यानी इसका कितना आठ अस्सी गुना है ना, तो जो इसका जो बेचने का प्राइस हो वो भी इसका अस्सी गुना ज़्यादा होगा, नौ आठ बहत्तर सात सौ बीस रुपये। तो वस्तु को सात सौ बीस रुपये में बेचेगा तो उसे साढ़े बारह परसेंट का लाभ होगा।